हिंदी में एक मशूर कहावत है सपने उन्हीं के सच होते हैं जिनके सपनों में जान होती है पंखों से कुछ नहीं होता मेरे दोस्त होसलों से उडान होती है और अगर वो सपने आपके लिए आपके माबापने देखे हो तो फिर उन्हें पूरा होने से कोई रोक नहीं सकता है ऐसा ही कुछ हुआ हमारी करनाटका के छोटे से गाउं बीजापूर में पैदा हुई राजेश्वरी गायकवार के साथ इनके घर का महौल बॉन विद अ सिल्वर स्पून तो नहीं था पर बेशक बॉन विद लॉट्स अव टैलेंट जरूर था संगीत से लेकर स्पोर्ट्स तक सब में रूची रखने वाले परिवार में 1st जून 1991 को जन्म हुआ राजेश्वरी कायकवार का बचपन में ही जैवलिन और डिसकस्त्रो जैसे खेल में अपना कमाल दिखाने के बाद राजेश्वरी ने पापा की कहने पर क्रिकेट खेलना शुरू किया साल 2007 में बीजापुर में जब गर्स के लिए क्रिकेट अकैडमी खुली तो राजेश्वरी ने सोचा चलो इसमें भी हाथ आजमा लेते हैं गौर तलब है कि इससे पहले वो ये भी नहीं जानती थी कि लेधर बॉल से भी क्रिकेट खेला जाता है क्योंकि अब तक तो सिरफ टेनिस बॉल से ही मुलाकात हुई थी क्रिकेट के मैदान में धीरे धीरे उनकी रूची क्रिकेट के मैदान में जायदा और कॉलिज के क्लासरूम में कम होने लगी रोध सुभा प्रैक्टिस के बाद कॉलिज जाती थी गायकौर्ट पिताजी को ये बाद जब समझ आई तो उन्होंने अपनी बेटी का पूरा साथ दिया और निकल गए राजेश्वरी को लेकर करनाटक टीम में सेलेक्शन ट्राइल्स के लिए पर प्राइमरी स्कूल के एक आम शिक्षक थे शिवानंग गायकौर्ट वो ये अच्छे से समझ रहे थे कि उनकी आमदनी में राजेश्वरी को प्रोफेशनल क्रिकेटर बनाना खैर आसान होगा नहीं पर वो कहते हैं ना बड़े सपने देखने के लिए बड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है और मिस्टर गायकौर्ट बिलकुल तयार थे इस कठिन सफर की शुरुवात करने के लिए मन में जोश और आँखों में उतसा लेकर ट्रायज में पहुँच गए दोनों पापा और बेटी की जोड़ी देखा तो लंबी कतार थी लगबग 200 लड़कियों की क्या इन 200 लड़कियों के बीच राजेश्वरी अपनी पहचान बना पाएगी ये जानना बागी था पापा की पुरानी पतलून छोटे से मार्किट से लिया हुआ साधारन सा टी शिर्ट और कलब में मिली हुई क्रिकेट की किट पहन के राजेश्वरी मैदान पर उतरे और अपनी तेज गेंद बाजी का चलवा दिखाया और इस तरहां बन गई राजेश्वरी डमेस्टिक क्रिकेट टीम का हिस्सा राजेश्वरी ने डिमेस्टिक क्रिकेट का पहला मैच आंधर प्रदेश के अनंतपुर में खेला जिसके बाद उन्हें 9000 रुपे डेली अलाउंस के रूप में मिले उन दिनों घर के हालात कुछ ठीक नहीं थे उस दिन जैसे ही राजेश्वरी अपने पापा से मिली उन्होंने सारे अलाउंस के पैसे पापा के हाथों में थमा दिये ये देखकर पापा की आँखों में नमी तो जरूर थी पर वो उनके लिए बहुत गौरवानवित करने वाला लमा भी था अब राजेश्वरी को डुमेस्टिक टीम में खेलते हुए पूरा एक साल हो गया था फिर आया करनाटक अंडर 19 टीम का सेलेक्शन राजेश्वरी काफी नर्वस थी वो गेंदबाजी करती जा रही थी पर ओवर खता ही नहीं हो रहे थे एक दर्जन बॉल डालने के बाद भी उनका प्रदर्शन बाहर निखरकर आया ही नहीं ऐसा लग रहा था कि राजेश्वरी का कॉन्फिडेंस कहीं खोसा गया हो वो अपनी ही गेंदबाजी में उलट सी गई हो उनके फास बॉलिंग का कमाल कहीं मिसिंग था ये सब देखते हुए कोच ने तुरंत कहा क्रिकेट में अगर कमाल करना है राजेश्वरी तो तुम्हें बॉलिंग स्टाइल बदलनी पड़ेगी स्पिनर बन जाओ राजेश्वरी को ये बात बिलकुल हजम नहीं हुई क्योंकि उन्होंने आज तक सिरफ फास बॉलिंग की थी और फास बॉलर बनने का सपना दिखा था उन्हें ऐसास हुआ कि शायर दब मैं लंबे समय तक क्रिकेट खेल नहीं पाऊंगी जब ये बात निराश होके राजेश्वरी ने अपने पिता जी से शेयर की तो पिता ने समझाया कि गुरू की बात को टालते नहीं है जैसा कह रहे हैं तुम वैसा ही करो राजेश्वरी ने पापा की बात को मानते हुए स्पिन बोलिंग सीखने का फैसला किया शिरुवाती दिनों में राजेश्वरी को काफी तकलीफों का सामना करना पड़ा प्रैक्टिस के बाद पुरा शरीर दर्द करता था आफ्टर आल अलग-अलग मसल्स का इस्तमाल जो होता है फास बोलिंग एंड स्पिन? बोलिंग जरूर है पर बहुत मुश्किल काम है बहुत अलाइदा काम है लेकिन लगातार कहीं महीनों के बाद राजेश्वरी बन गई थी लेफ्ट ताम स्पिनर और ये डिसीजन उनके लाइफ का सबसे बहतरीन डिसीजन निकला 2013 में रांची में चैलिंजर्स टोफी खेलने के बाद राजेश्वरी को पता चला कि वो इंडियन नाशनल टीम के लिए सेलेक्ट हो गई है उन्हें यकीन ही नहीं हो पाया था कि ये सच है ऐसा लग रहा था कि उनके जीवन की ये सबसे बड़ी जीत थी राजेश्वरी था इंडियन क्रिकेटर फिर क्या होना था 19 जनवरी 2014 को राजेश्वरी ने अपना ODA डेब्यू किया श्रिलंका किया गेंस और पहले ही मैच में दो विकेट लेकर अपनी धमाकेदार बोलिंग कर प्रदरशन दिखाया इसी साल आगस्ट में राजेश्वरी इंगलेंड के खिलाफ आई सी सी विमन्स चैंपिन्शिप खेलने वाली थी पापा अपने बच्चे के पहले फॉरन टोर को लाइफ देखने की तैयारी में थे लेकिन किस्मत को शायद कुछ औरी मनजूर था इससे पहले की वो इंगलेंड सीरीज खेलती राजेश्वरी के पापा की काडियक अरेस्ट के चलते डेथ हो गई राजेश्वरी इस हादसे से खुद को संभाल पाती उससे पहले ही उनके सर पर घर की जिम्मेदारियां आ गई अब उन्हें क्रिकेट के साथ साथ घर के फाइनैंसिस का भी ध्यान रखना था पापा के जाने के बाद राजेश्वरी घर की एक मात्र अर्निंग मेंबर थी जिस वजह से 2015 में राजेश्वरी ने रेलवे के लिए खेलना शुरू किया और ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि दोनों जिम्मेदारियों को बखू भी निभाया राजेश्वरी ने इसका जीता जाकता उधारन है 2017 का विशुका मुश्याद आया जी हाँ 2017 का वो एतिहासिक वर्ल कप जिसमें भारतिये टीम फाइनल तक पहुँची इंग्लेंड के सामने जरूर नौ रन से फाइनल में हार मिली थी पर उस दिन इंडियन विमेंस क्रिकेट ने हर भारतिये के दिल में जगा बनाई और राजेश्वरी का बहुत बड़ा योगदान था भारतिये क्रिकेट को उस टीम को उस मुकाम तक पहुँचाने में आज तक का सबसे बहतरीन रेकॉर्ड है राजेश्वरी के करियर का इस दिन भारत को अपनी वन अदे बेस्ट लेफ्ट टांस पिनर्स मिल गई थी उसके बाद से अलमुस्स हर मैच में कंसिस्टेंट रही है राजेश्वरी और हर मैच में अच्छा परफॉर्म करती आई है 2020 नया साल आ गया है और इस साल फिर इंडियन टीम वर्ल कप खेलने के लिए तयार है क्या इस साल वर्ल कप में हमारी जीत हो पाएगी? क्या इस साल फिर से कोई नया रेकॉर्ड कायम कर पाएंगी राजेश्वरी? क्या फिर से एक साधारन सी नोक्री करने वाले पिता अपनी बच्ची को प्रोफेशनल क्रिकेट बनाने का सपना देख पाएंगे? क्या फिर एक बार साबित हो पाएगा कि अगर आपके इरादे नेक हो और होसले बुलंद हो तो आपका सपना साकार होने से दुनिया की कोई भी ताकत रोक नहीं सकती? Go well Rajeshwarie, we are all with you. तो आपका सपना सपना सब्सक्सक्ताब कोई प्रोफेशनल कोई पाएंगे?